भारत के विभिन्न हिस्सों में प्राचीन काल में बनाए गए किले आज भी राजा महाराजा और नवाबों की याद दिलाते हैं और भारतीय संस्कृति और सभ्यता को समेटे खड़े हैं। ये अपने समय की प्रचलित संस्कृति, सभ्यता और भवन से रूबरू कराते हैं जो आज भी इनमें मौजूद है। इनमें से कुछ किले ऐसे हैं जो आज भी देश दुनिया पर्यटकों के आकर्षण का केंद्र हैं। ये किले बेहद खूबसूरत हैं और अपने खतरनाक और खौफनाक कहानियों के लिए देश दुनिया भर में शुमार हैं। कुछ किलों को लेकर मानना है कि इन किलों के अंदर जाने पर व्यक्ति बाहर नहीं आता, जिनके बारे में आपने ना कभी सुना होगा और ना ही कभी देखा होगा। तो आइए जानते हैं। मध्य प्रदेश के उमरिया ज़िले में स्थित बांधवगढ़ का किला भारत के अद्भुत और रहस्यमय किलों में से एक है। इस किले में भगवान विष्णु की स्वर्ण मुद्रा में पत्थरों से बनी एक विशालकाय मूर्ति स्थापित है। यह किला मूर्ति अपने अंदर लगभग 2000 साल का रहस्यमय इतिहास समेटे हुए है। ये किला बांधवगढ़ पहाड़ी पर स्थित है। इसका निर्माण करीब 2000 साल पहले करवाया गया था। आपको बता दें, ये किला ही नहीं बल्कि ये पूरा पहाड़ ही रहस्यमयी और अद्भुत है। इस किले और पहाड़ का उल्लेख नारद पंच और शिव पुराण में भी मिलता है। इस किले के अंदर जाने के लिए सिर्फ़ एक ही रास्ता है जो घने जंगलों से होकर गुजरता है। इसके अंदर एक सुरंग बनी हुई है जो सीधे रीवा निकलती है। राजा गुलाब सिंह और उनके पिता मातृदंड सिंह इस किले का इस्तेमाल खुफिया किले के रूप में करते थे। किले का इस्तेमाल टीपू सुल्तान से भी जुड़ा है। कहा जाता है कि ये छह माह लगातार प्रयास के बाद भी वह इस किले पर विजय हासिल नहीं कर सका। किले के अंदर सात ऐसे तालाब हैं जो अब तक सूखे नहीं हैं। इन तालाबों में भीषण गर्मी के बाद भी पानी लबालब भरा रहता है। किले के आसपास कई खतरनाक जंगली जानवर घूमते हैं। घने जंगल और दुर्गम रास्तों के कारण प्रशासन द्वारा यहाँ आने पर रोक लगा दी गई है। इसकी देखभाल प्रशासन द्वारा की जाती है। अगला जो किला है गढ़ कुंडार का किला। उत्तर प्रदेश के झांसी से लगभग 50 किलोमीटर की दूरी पर स्थित इस किले के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। इस किले का निर्माण ग्यारहवीं शताब्दी में करवाया गया था। यह एक पाँच मंजिला किला है, जिसकी दो मंजिल ज़मीन के अंदर है और किला दूर से देखने पर भव्य और सुंदर लगता है, लेकिन पास जाने पर ऐसा प्रतीत होता है इसमें अंदर जाने का कोई रास्ता नहीं है। स्थानीय लोगों के द्वारा कहा जाता है कि सालों पहले इस किले में घूमने के लिए लगभग पचास की संख्या में आए बाराती, लेकिन अब तक उनका कोई पता नहीं चला। वो अंदर जाने के बाद गायब हो गए। आज भी इस किले का खौफनाक रहस्यमय बरकरार है। अगला जो किला है वो भानगढ़ का किला। राजस्थान के अलवर ज़िले में स्थित भानगढ़ का किला अपने अंदर कई डरावने और खौफनाक रहस्यों से समेटे खड़ा है। अरावली पर्वत पर स्थित इस किले पर जाने से आज भी लोगों की रूह कांप जाती है। इस किले में कोई व्यक्ति अकेले नहीं जाता और शाम के बाद इस किले में जाने से रोक लगा दी जाती है। आपको बता दें, इस किले से कई भूतिया किस्से जुड़े हुए हैं। इस किले का दीदार वास्तव में आपके लिए रहस्यों से भरा हो सकता है। अगला जो किला है वो रोहतासगढ़ किला।
बिहार के रोहतास ज़िले में स्थित रोहतासगढ़ किला बिहार का सबसे प्राचीन और रहस्यमय किलों में से एक है। इस किले का निर्माण राजा महाराजाओं ने युद्ध के दौरान छिपने के लिए करवाया था। आज भी इस किले में लोग रात में जाने से डरते हैं। मानना है कि रात में किले से ज़ोर ज़ोर से चीखने की आवाज़ें आती हैं। साथ ही लोग दिन में भी किले के अंदर अकेले नहीं जाते हैं। अगला जो किला है वो गोलकोंडा का किला है। गोलकोंडा किला भारत और हैदराबाद के सबसे खौफनाक किलों में से एक है। ये एक वहाँ जाता है कि इस किले का निर्माण पहले मिट्टी से करवाया गया था, लेकिन बाद में इसका निर्माण ग्रेनाइट पत्थरों से करवाया गया। कहा जाता है इस किले का आज भी बेहद डरावनी चीखें गूंजती हैं। कई फ़िल्म शूटिंग ग्रुप्स और स्थानीय लोगों का मानना है कि यहाँ पर रात में किसी भी परछाई डराती है और अजीबो गरीब डरावनी और खौफनाक आवाज़ गूंजती है। इसलिए जब भी किले का दीदार करने के लिए जाएँ तो एक ग्रुप के साथ जाएँ। अगला जो किला है वो है रायसेन का किला। पारस से पत्थर भी सोना बन जाता है। आज भी इस कहावत को दोहराई जाती है और यह पुरानी मान्यता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि आज भी यह पत्थर भारत के एक किले में मौजूद है? जी हाँ, आपको बता दें यह पत्थर आज भी कहीं और नहीं बल्कि भारत में ही मौजूद है। यह पत्थर मध्य प्रदेश में भोपाल के रायसेन ज़िले के रायसेन के किले में आज भी मौजूद है। यह किला भोपाल से लगभग 50 किलोमीटर की दूरी पर है। इस किले को लेकर कई कथाएँ इतिहास में मौजूद हैं और कई रहस्य इस किले में दफन है। कहा जाता है कि इस किले में पारस पत्थर और उसकी रखवाली कोई मनुष्य नहीं बल्कि जिन करते हैं। बलुआ पत्थर से निर्मित यह किला सदियों पुराना है और आज भी मौजूद है। इस किले का लेकर कहा जाता है कि यह रोज रायसेन के पास पत्थर था और इस पत्थर को लेकर कई युद्ध लड़े गए, लेकिन कोई भी इसे हासिल करने में कामयाब नहीं।